हेलो जी मैं हूँ आपका अपना शेफ हरपाल सींग सोखी चलिए आज बच्चों की मन पसंद फेरी फेरी पुरेडोस बनाते हैं सबसे पहले मैं पानी उबालने के लिए रख देता हूं पानी में मैं नमक भी डाओ और आप आलू काट लेते हैं इस तरह से काटने आपने आलू वेज़ेस ठीक है ये इस तरह से वेज़ेस कड गए है अब गरम पानी में डाल अब लगबग 3-4 मिनट तक आपने उबालना है आलू को आप जान लेते हैं सबस्क्राइब करना नमक दाल करते हैं तो थोड़ा सा नमक वह आजाता है इसमें दूसरी बात है स्टार्च थोड़ी से एकसेस निकल जाती है सॉफ्ट भी हो जाते हैं पूरे पकाना नहीं है सॉफ्ट करना ठीक है तो यह बिल्कुल तया है अब चिंग सीग्रेट का रेड चिली सॉस लेते हैं और दो टेबल स्पून लगभग डाल लेते हैं सॉल्ट नहीं डालूंगा मैं क्योंकि यह जो सॉस है इसमें नमक होता है औ कर अब तेल हमने बढ़िया गरम करने के लिए रख दिया आलू में थोड़ा सा कॉन स्टाक्श और मैदा डाल लेते हैं तो दो वड़े चंबांस तर्के favour couch मैदा के डाल लेते हैं से इसको मिक्स कर लेते है कि मिक्स करने के इमीरेटली बाद कि यह आलू को सीधे फ्राइब करना अब दूसरी बार प्राइब बढ़िया क्रिस्प आलू निकलेगे चले आलू तो हाप फ्राइभ हो गये अब निकाल लेते हैं, चलिए तेल दुबारा गरम आपस फ्राई कर लेते हैं, एकदम क्रिस्प बार, चलिए आलू बढ़िया गोल्डन फ्राई हो गये हैं, क्रिस्प, इसको मैं निकाल लेता हूं, अब लगाएंगे जादू, ये एक बोल ले लेते हैं, आलू इसमें डाल लेते हैं और इसमें हम स्प्रिंकल करेंगे, Smith & Jones का पेरी-पेरी मसाला वेरी-वेरी टेस्टी अजीब, किसी में मी डालें, एकदम जान डाल लेता है नए जमाने का चात मसाला है यह लिजये गर्मा गरम जब अलू निकालते हैं एक प्यरी मसाला इस पर सुआ करें गर्मा है इसको मि्क्स करें वाह जी वाह परोशने के लिए हम बिल्कुल तैयार हैं पुड़ा सा गानिश कर लेते हैं हरा धनिया को तेल में फ्राइ कर लिया हमने अलका सा गानिश के लिए यह तो निकाल लेते हैं कि गानिश करें यह परिपरी परेड़ों और यह जब आप खाएंगे ना मज़ा आ जाएगा आप इसको चीन सीक्रेट के सेज्वां चक्टनी के साथ परोसे या रेट चिली सॉस के साथ परोसे या अपनी मन पसंद कोई भी विए उनीज हो उसके साथ परोसे आने में हुआ को पूराएगे के साथ यारे टे के साथ अपनी और यह जारे जारे के साथ